जिल्दी से दियाने वाला प्रभीश मसीगी अभिवत्रनाव में सब बहुत लोगों मसीवत्रन देता हूं प्रोका निगरे से प्रोने और भी एक दिन हमें डिया एक एक दिन ये इसका इसाव देना पड़ता है इसलिए जो विक्ति प्रभु के साथ आरंब गरेगा तो कितन देनी बात है इना अजिकल का अवस्ता इतना बेंड़ते जाए रहा है कब हांपर क्या होने वाला है कुछ बोल नहीं सकता अजिकल मौसम इतना बदलते जारा है कई जहको पर मालब कभी सुस्ताई नहीं से बाढ़े आ रहे है अपने सुना होगा आस्ट्रेलिया में इतना बाढ़ा आया तोफ़ान आया वहसे अजारों को अपना टिकाने से अरना पड़ा बहुत बाढ़ा बात हो रहा है जैपान में बहुत मालब गूगंबाआए हिं दिनों में हम इतना बाढ़े बात है सुन रहा है कि मालब दोग डर करके ज्ञान बचाने के लिए भाग रहे ह प्रभु ने हमें कितना शांदी वादावरन में रेका है, क्यों रेका है, हम प्रभु का अधिक महिमा करें, हैना हमारे बीच में भी कभी भी कोई भी वादा आ सकता है, लेकिन प्रभु हमको बचा करके उसके महिमा के लिए हमें रेका है, और हम दूसरों के लिए भी एक रहने वाला एक जीवन बिटा पाए तो प्रभू को बहुत धन्यवा देता हूं फिस्ते जिनों में हम लोग प्रभी इश्व मसी ये दुनिया में आकर के मालग प्रभू ने जिस उदेश में आया था और उदेश पुरा करके मर करके जी उड़कर सुर्ग में गया तो प्रभ में जो भी पीता है वो अचानक नहीं पीता इना वाइबल जिवा पाएला कुरिंदी 15 अधिया है उसका तीन अवर चार वजन में बढ़ता है यह जो भी हुआ है यह उस समय में लिगा हुआ बात नहीं यह पपित्रशास्त्र में पपित्रताओं की द्वारा लिगा हुआ उन वजनों की अनिसार हुआ यह आपको ध्यान से चुनिएगा इना कुरिंदी 15 अधिया है उसका तीन और चार वजे इस कारण में सबसे पहले तुमें यह बात पहुंचा दी जो मुझे पहुंची थी कि पवित्रशास्त्र के वच्ण के अनुसार एशु मसी हमारे पापो के लिए मर गया और गाड़ा गया और पवित्रशास्त्र के अनुसार तीसरे दीन जी भी उठा कितने अनुकी बात है पवित्रशास्त्र की अनिसार एशु पको चुबा प्रभी ईश्व मसी में जो भी वी था इसलिए प्रभूने आने के टेंबर क्या बोला था अमने त्रावी तो बड़ी बात है अभी तरशास्त्र में लिखा हुआ बातोंगे को कि vendor करने के लिए प्रभी यूमसीय आया और अभीतर शास्त्र के एक अने के अनिसार वजं के अनिसार यह बाध सबकों कुछ इसका मतलब आज अमारे जीवन में हमें इस प्रभु का वजन से कितना प्रीदी रहना चाहिए, इस वजन पर हमें कितना विश्वास करना चाहिए, यह बहुत आनमॉल बात आना, आपको मालूम है कि प्रभी इशोमसी की जीए उड़ना एक जोटी सी बात नहीं प्रियों, औ और यह प्रभु का वमारे प्रदी वाइदा था, क्योंकि इस यह उड़ने का बहुत बड़ा गहरा वाइदा हमारा क्या हुआ हुआ मल में, हमने तीन बात देखा था, हमें आपको शेमा मिला, परवेश्य के साथ मेल हुआ, और पवित्तदाई मिला, यह तीन बात हमने दे पड़ता है, वरण हमारे लिए भी जिनके लिए विश्वास धार्मिक्ता गिना जाएगा, आर्दत हमारे लिए जो उस पर विश्वास करते हैं, जिसने हमारे प्रभु येश्य मसी को मरे हुँ में से जिलाया, पापा से बढ़ना, वरण हमारे लिए भी जिनके लिए जैसे नाक में सीधा पगड़ना चाहिए इसा आत्वूमा कर पगड़ने वाला बात हो गया वो शब्द का सही अर्थ नहीं समझेगा मालब और भी ये शुमसी क्यों जिलाया गया हमारा दार मिदा के लिए जिलाया गया मालब समझने वालब भाशा में लिगने से कितना अच् लेकिन आपलो समझना अमारा दार मिदा के लिए जिलाया गया बर भी ये महुट पड़ी बात है अगर ये शुमसी जीन नहीं उड़ता सारे बात दोक्त अ जाता था प्रियों प्रभी ईश्व मसी को जी उड़ना जिरूरी था आपको मालू में उस समय में ईश्व मसी अपने मुर्तियों की बारे में जितना समय बढ़ाया वहाँ पर सब प्रभु ने ये बात भी बोला में मरने के बाद तीसरा दिन जी उड़ेगा जब से प्रभी ईश्व मसी ने मंडिली का बेद जब चेलों को समझाय था उसके बाद में प्रभु ने ये काना चिरू किया करके हम लोग मत्य की सुस्व माजार सोला अधिया है उसका 21 वजन बढ़ना उस समय से अपने चेलों को बताने लगा अवश्चह है कि में इरश्व कश्व में मालमें प्रभु ने माल चेलों को पूछा था कि कासरीया आदेश्य में आने के बाद में चेलों को प्रभु ने प Syria को प्रभु ने है नहीं तो बोलता है कि उन वभशतव में से कोई एक एइसा लोग बोलता है तब मालब पुर्व ने पूचा थम लोग क्या करता है खेले लोगों को पूचा तुम लोग क्या करता है और उस समय में अत्रोस ने कहा था कि तू जीविद परिमेश्र का पुत्र मस्या है तब ये शुमसी ने इसको कहा हे बरयोना शिमावन तू बागयवान ये तू धन्य है क्योंकि ये शरीर और लगूने नहीं सुर्गे विदा ने तुझीको ये बात प्रेग्ड किया है और इस प्रगाश मिलने वाला लोगों की द्वारा मेरा मंदली बनाये करके उदरी वाइदा दिया ठीक है ना अब ये प्रभु येश्व मसीः कोन है प्रभु येश्व मसीः दुनिया में क्यों आया प्रभु येश्व मसीः सूली पर क्यों मरा ये बात का प्रगास जिसको मिलेगा उस प्रगास आने वाला लोगों की द्वारा में क्या करेगा मंडली बनाऊंगा वो बात बोलने के बाद में प्रभु ने उस दिन से ओ बात है उस दिन बोलेगा तो ये प्रखास प्रभु ने चेलों को दिया उस दिन से प्रभु ने ये भी बात बोलने लेगा कि उसका इकी सुझे उस समय से येश्य अपने चेलों को बताने लगा, अवश्य है कि मैं यरिशलिम को जाओ, और पुर्णीयों और प्रदा निया चको, और शाश्रियों के हाँ से बहुत दूख उठाओ, और मार डाला जाओ, और तीसरे दिन जी उठू, देखा, तीसरा दिन जी उठेगा, मृतियों से कदम कहानी ऐसा नहीं, रभू बोलता है, मृतियों के बाद में जी उठेगा, मरने के बाद में जी उठेगा, प्रियों, ये सब्द आपको कैसा लगता है, और ये प्रभूनी एक बार नहीं, बार बार, अब याब उसी अधिया, 17 अधिया है, 17 का 20 से इस मृनिश का पुत्र मृनिशों के हाथ में पकड़ाया जाएगा, फिर पर प्रभू बोल रहा है, दुबारा एक मार अवसर में प्रभू चेलों को बजा रहा है, वे उसको मार डालेंगे, और वो तीसरे दिन जी उठेगा, ये का मार डालेगा, मार डालेगा, वो आमर स्टो होने बोला, मार डाला जाने के बाद, फिर ओ जी उडएगा, फिर जी उडएगा, एक और वजन पढ़ना, उसका बीच सद्याइका, आठार अवनिश, देखो में हम एरुश्रीम को जाते है, और मनुशक का पूत्र प्रदानियाच को, और शाश्रियों के हाथ पकड़ाया चाहेगा, देखो एरुश्रीम के जाने के मार्ग में कोई मुझे मा डालेगा, इसे नहीं, देखो होने वाला संभव इतना क्लीर, इतना विस्तार से प्रभू बढ़ाता है, आप्रियों, एक कोन कर सकता, है, जिसके हाथ में सब कुछे होई कर सकता, जो वास्तों में इन श उसको अन्य जातियों के हाथ सोपेंगे, कि वे उसे थटों में उड़ाए, और कोडे मारे, और कुरूस पर चड़ाए, और वो तीसरी दिन जिलाया जाएगा, देखा, ये सारे बात कितना डीटेल डीटेल से प्रभू ने चेलों को समझाया, है, बहुत अनुका बाते हम लोग देखता है कि इतना बात प्रभू ने बढ़ाया, ये सारे बात हुआ, और इतना ही नहीं, प्रभी ईश्व मसीफ मर्दों से जी उड़ा, जी उड़ने के बाद में, है, हम देखता है कि माला, वहां बर, जी उड़ने के बाद में, इस जी उड़ने का गवाई, या जिन लोगों ने ईशुमसी को जी उड़ने के बाद में जी उड़ा करके देखा, देखा हुआ लोगोंगा गवाई तक चेले लोग विश्वास नहीं कि आप दोड़ा दोख, इसका मादर क्या है प्रियो, जी जी उड़ने के बाद इतना विश्वास करने लाइक बात नहीं, दुनिया में कोई भी अपने बुद्धी में समझने वाला बात नहीं, अभी मालव इन लोग देखा करके गवाई देने के बहुजती भी चैलन होंगा, ने वो क्या था, आप देखिए, मनको उसका मज़ा सोला दिया ही, आप उसका, नव से पढ़ना, सप्ता के पहले दिन भोर होते ही, वह जी उटकर, पहले पल मरिया मगदली को, जिसमें से उसने साथ दुष्टात में निकाली थी, दिखाई दिया, उसने जाकर एशो की सातियों को, जो शोक में डुबे हुए थे, और रो रहे थे, समाचार दिया, उनने ये सुनकर कि वह और उसने उसे देखा है, प्रतिति न की, आप देखें, जी उड़ करके, इसके साथ बात हुआ, उस प्रभु को देखा हुआ, उस मरिया मगदली के बात, जेले लोग बिश्वास नहीं किया, आप देखें, कितना अनुमॉल बात है, आप या आगे भी देखें, उसका बार समाचार दिया, परंतो उनों ने उसकी भी प्रतिति न की, बैदाओ प्रियो, आप या बैदाओ, वह ने करत क्या है, कि ये बात विश्वास करने के लिए बहुत मुश्किल की बात थे, क्योंकि मरा हुआ वित्तिक ऐसा जी उड़ सकता, आप देखो, ऐसा कोई बात सुनने से लोग क्यों नहीं चेकित हो, क्योंकि वो समय तक कभी ऐसे हुआ ही नहीं, मरा हुआ लोगों को जिलाया गया, वह बात अलगे, लेकिन अभी हमेशा के लिए मुर्तियों के ओपर विजेप आ करके, है, ये शुमसी जी उड़ा है, बहुत पड़ी बाते हैं, हम लोग नही कुछ समय के बाद में, पर दो, ये शुमसी हमेशा के लिए मुर्चे को पर विजेप आ करके जी उड़ा, ये बहुत अलोगी बात है, वो भी उस मालव महिमा के साथ, बहुत बड़ी बात है, हमारे जीवन में, मालव ये जानना जरूरी बात है, पर ये शुम पर, हमने जि सामने से सुर्ग में उड़ा लिया गया, सुर्ग में चला गया, वो प्रभु अपस आने वाला है, तो ये प्रभु ये शुमसी की जी उड़ना, किसके लिए उसका बात कुछे क्या था, हमें धर्मी टेरानी के लिए, देखे, अगर ये शुमसी जी नहीं उड़ा, तो कोने, ये दुनिया में ऐसा कोने, मैं आको बदाओ, प्रभु का वजन जो काता है इसका गेराई कितना बड़ा है, आप देखे, जब हम एबरानियों का पत्री में पढ़ता है, एबरानियों का पत्री, उसका साथ अत्याय का चार वजन, एबरानियों, उसका साथ अत्याय क है अब इस पर ध्यान करो कि वह कैसा महान था इस पर ध्यान करो शाय कितने लेने मुझोजन श्ब्स कर दो कितना तो वजन गाता है इसिसल की तो्य शचुच महाँ तोलना वाजना महाम पस爸 इतमों होतां। कि जितना महालत है... युए प्रभू के जैसा चेह कोई महान नहीं के यह प्रभू के जैसा कोई महान जाले है. ना चाहीं जिस प्रभू कषब्वे शुवात कि यह महान पनते। महान परमेश्व. जब पजन संगीदा में लिका है, उसका 35 सद्यार का 10 पज़न की शिरुवात पढ़ना. मेरे हड़ी हड़ी कहेगी, हे यहुँआ तेरे तुल्य कौन ही? तेरा तुल्य कौन ही, मेरे हड़ी हड़ी कहेगा. इसने प्रबु को जाना प्रियों अईसे तोड़ी है आज आज आपको मालू मैं पर ये शो मसी ने एक भी गीद नहीं रहा जाए पर आज आज को मालू मैं इस उमसी के नांबर कितना करोड़ों करोड़ों गीद है प्रियों आप सोचिए आज यहां पर भी देखेगा आपको प्रभी शुमसी का मौटमेंग करते हुए महिमा करते हुए गीद गाते रहता है कितनी लोग उसका गीद गा रहा है आप देखिए कहीं भी जाएगा तो आप देखो गीद मैं कहीं बार या आत्रा में जाने के टेपर मैंने कि लिए एक बार देखा यह पान की दुका में भी शुमसी का गीद मना बज़ रहे हैं एप देखो कितना अनुके बाते प्रीयों आज भी ओगीद रहा जा जा रहा है घी इस नहीं लेकिन इस मुसी की बारे में दुनिया कितना गीद रॉस्ते जाई रहा है अग्यों कितना करें देखका输सिंति हैंदõ तो еф भुवुकत रहे do अग्यहे, को देखेया, क्यों धितना के बात है।उरा वट में अमेसा भुवकत की रहे की इतरहीं सोफ़ा दुनिया को दिन रोजीदिन राए चोभी कंदा पर ये शुमीह की परजार करते रेता है आग encouragement किस ही परजार करता है हैं यह दुनिया में प्रियोग कितना महान लोग हुआ के अभी आमने भारेद में बोले गादर that क्वारे में कौन पर्जार करते हैं रहाता हुआ है और इस तो भी पुरा दुनिया में कोई परजार करता है रोज परजार करता है गया आपको आप एक बादाओ प्रवीश-मसिर की बारे में रोज रोज जोबीस खंड़ा प्रजार केंच आजाएं आप देकिए दुनिया व्रमे एक देश में नहीं है में दुनिया बर में कुछ कि यह करका रोजा7 वजब दुर्म म्ोड देखो प्रियों हैं हमारे प्रभीश मसीग कित्ना वहर जाता है को मद्ब उसकंगे इसल फाब कि बढ़ता है कि इने प्रगार की ने रिकॉर्ट के बाता है लेकिन लोग अपना विज्क करके है लोग प्रभु का समझा सुनाते रहता है क्यों क्यों कि वह महान प्रियों हो येक मात्र महान है जिसको महान-कानलाये का लाइक फिर्दी वह है हमारा पर भी शुमसी अभी चाहे अभी आप बैदाओ ये शुमसी की बारे में लिखने वाला कि दाब हो एंगो कि दुनिया बार चुक आए आप देखे परियो कहीं भी जाओ कुलर कि Τनी लोग अभी भी लग राहे अभी भी कई लोग लगने में लगा हुआ है क्यों कि महान है इसके हलाव किसके बारे में लिखो है रियुग सच्छे है वह बात बैसने लोगों को इसलिए लग रहा है है अब देखो है आपका वी घर में ये प्रभी यिश्व मसी saja के बारे में लिखा हुआ जिरूर कितना किना में वह सब्सक्राइब हो सकता है बहुत बड़ी बात बात है परियो मैं को भी बोलने के लिए एक ही वेति है प्रभी यिश्व मसी और कितना महाल हीbull्य महानसी महानसी इतना मुर्दो कोड़ा अब कुमान में कुरुदियों पत्री उसका पंदरादियाये उसका अंदरा दियाएका पीस उन्य बढ़ा परण तु सच मुझ मसी मुर्दों में से जी उटा है और जो सो गए है उनमें वह पहला फॉल हुआ जी उटने वालों में वह पहला फॉल हुआ ये शुमसी पहला फॉल हो करके जी उटा इसलिए इशो मसी में विश्वात करने वाला हमारे लिए प्रभु ने कितना बड़ा जीविदा आशा रख कर गया क्योंकि हम भी मसी के साथ मसी की द्वारा जिलाए जाएगा कौन जिलाए जाएगा आपको बताओ जिसने मसी के आत्मा पाया है आउप मुझे सुन रहा है प्रभु के आत्मा पाया हुआ प्रभु के लोगों को प्रभु जिलाएगा उसके लिए प्रभु अभी आ रहा है है अभी आने का आको पहले वी बश्धै ना प्रभु का गुपता आगबन भी ए přगडओ अगमन भी है गुपता आगमन का बारे में मिलां प्रभी असका समझे देग मैं आअचा करता हूं इन्हें आगरसा समझे ना तो भी आपने उदार पाया है तो आपको इतना प्रकाश अगर नहीं भी मिला है वह अपने उदार पाया है नया ज 09 Cash पाया है आत्म को पाया है चैनोर टो क्या गुब आगमन में आफ वह वह उडा रिया जाए गाफ आपको वह बात है नहीं हमें आपको जानकरी नहीं तो भी आप जाएगा येस प्र­म का वजन तो बोलने का रतिक्रयोग के प्रभर यूश्वंसी कि तुनके जैसा कोई गान है वह दुनिया में आया मैं आपको दुनिया का चर्तर को बदल दिया गजब एक वित्ती के जीवन में आता है तो वेक्ति बदल जाता है हम लोग बदला हुए लोग है और अभी का जीवन में कितना अंदर है पहले का जीवन में अंदर है कि नहीं आज भी एक यह प्रजार करता है आनों सब लोग सुबेर इतना तयार हो करके सब परतों लोगों को वजन मिलना चाहिए इस आशा में ऐक अमारे जिरुबे काम कर रहा है जीवित आशा अपर हैसा मुझा के लिए जीविद है क्योंकि यह आशा देने वाला अमारे प्रमो सदा के लिए जीविद है और मुझा करेगा हमें जीवी दाजआ है तो उसके अनसार कार्य आमारी इजिर्में दिगना चाहिए ना 2002 अधिश कोई बाद आपके लिए बहुत अच्छा लएगा आपको बहुत आनदर प्रसान करेगा और क्या से पैसके महानदा में और जनम में महाने, वो जनम में महाने, बहुत बात उसके उपर भी बोलने के लिए है, लेकि मैं सब बात आपको समशे तुमें बोलना चाहूँगा, क्योंकि नहीं तो ये एक ही बात उपर पुरा समय हो जाएगा, मैं कम से कम साथ बात आपको बताओंगा, तो उसमें से पहला बात क्या ह है कि हमें जो दर्मे बनाने वाला प्रवो महान परमेश रहे, जीर उड़ा है, और जीर उड़ने में बहला है, वो महान प्रवो जब ये दुनिया में जनम लिया, वो जनम एक महान बात था, वो जनम में महान है, ऐसा है कि जनम किसी का हुआ है, ऐसा है कि जनम ये दुनिया प्रबू का एक दूद्र उनके पास आग खडा हुआ और प्रबू का तेच उनके चारों अरे बहुत डर गए तब सर्गोद उतने उनसे कहां मठ डरो क्योंकि देखो मैं तुम्हें बड़ा आनंत का सुसमाचा सुनाता हूँ जो सब लोगों के लिए होगा कि आज दाउत के नगर में तुम्हारे लिए एक उद्धार करता जन्मा है और यही मसीव प्रभू है और इ एक एक उस स्वर्गोदूत के साथ स्वर्गोदूतों का दल परमेशर की सूती करते हुए और यह करते दिखाई दिया आकाश में परमेशर की महिमा और प्रुत्वी पर उन मनुश्यों में जिससे वह प्रसन है शांती है जब एशू जब स्वर्गोदूत उनके पास से डगेरियों ने आपस में कहा आओ हम बैतलेम चाकर यह बात जो हुई है और जिसे प्रभू ने हमें बताया है देखे और आगे हम देखें कि अभी आप देखिए यह जनम कितनों महान पाते हैं आप देखिए वामर मलग बहुत बढ़ा और किस्प्राइब बहुत भैंकर गाय संग्र आया कहां से माहान प्रभुका यह दुनिया में जनम लेने कि समीब हुआ वह बात आकए सब्सक्राइक सब्सक्राइब वो कितना महाने आप लोड देखो पुलिए जनम का समय में प्रभी ईश्व मसी क्या ओ जनम का चनित्र बोलने के लिए जायेगा तो अब इतर रुखेगा नी अभी आप जाओ वो पाबरिक दो करके एक वुमारी की द्वारा हमिश्वानी की अनिसार वजन की अनिसार बिदलहें में जो दावीद का नगरे वहांबर जनम हुआ यरुम होने के समय की बात है आप देखो स्वरकदूद गेडरियों को प्रगणो करके वो गोल्ट रहे और स्वरकदूद उस के लिए विद्गाता है कितना अनुका सम्पॉर्थ गीद मैं जीन में यह सारे लोगोंके लिए सशारी दुनिया की लोगोंके लिए और द। प्रियों हैं हमने ये बात को देखा था रभी शुक्र से किसके लिए आया सबके लिए आया ये न कोई सर्देगी नहीं तो अभी यहां बड़ एक विश्ष्ट बात किया है कि सुर्ग में से सुर्ग दूदा करके गीद दा करके उन लोगों के सामने वो सुर्ग में चला गया देखा अईसा मानब बोलने का अरत जनम में वो महाल विटी था जनम में वो सबसे महाल है अईसा एक काम दुनिया में कभी हुआ नहीं आगे होगा भी नहीं अब देखिए अईसा एक जनम किसी का नहीं होगा तो इसका मालब ये शुमसी का जनम कितना महाल बाते हैं कितना पढ़ने के लिए इस्व मुझी ने यह चिन वी खिदाव और मुझा पढ़कर के उसके बाद में यह बोलता है यह बजन में अभी पढ़कर तुम्हें सुनाया ना अभी यह बजन पूरा हो गया देखो वहां पर एक बात जिब उसका लुका चाहरा दिया है उसका इकीस करने लगा आज यह लेक तुम्हारे सामने पूरा हुआ है मैं उसका पहले का बजन पढ़ने के जरुत ने आंको माल में संभव इसलिए में तुर्णा शोट में समय बचाने के लिए उससे पहले है उन्होंने पढ़ा हुआ बाग और इस सारे बात इससे पहले भी बोला इस सब लोगोंने उसके बाते सुन करके है कैसे क्या बात है है सब लोग एक दम चक्रतों करके सारा अर्जा अनुगरा की बाते उसके मुह से निकलती थी उसने अचंबित हुए इतना अनुप की बात है उनके मुह से निकलने वाला बात कैसे बात था अचंबित की बात है एक प शुरूदी मदूर शब्द बगत बड़ी बात है यह सुनकर के वो लोग अच्छंबी दुवे अच्छंबी दुआ आप देखो कैसा क्या बात है यह कैसा कौन बोल सकता है कि मलें यह जो वजन मैंने पवितर शासर में बढ़ा यह मैंने पढ़ने कारण वह पूरा हो गया कैस कौन बोल सकता अरे जिसके बारे में वह वजन लिखा वही बोल सकता अभी इसका मदलब क्या है कि वह यह के शब्दों में यह प्रगड़ कर रहा था कि सारे बात मेरी बारे में लिखा है पर तो क्या करूं को समय के लोगों ने वह बात को नहीं जाना नहीं जाना देखिए इस पर सब को अचंबा हुआ और वे आपस में बाते करते कहने लगे ये कैसा वचन है क्योंकि वह अधिकार और सामत के साथ अशुदा आत्माओं को आग्या देता है और वे निकाले जाते हैं अशुदा निकल जाओ तुरंदो निकल जाता देखो एक एक शब्द में प्रभू ने वह सब्सक्राइब अपर सामर्थ प्रगन किया प्रिवायत के दुनिया में कभी है इसे उबाए किया हा देखो प्रभू का मुझसे निकलने वारा बातों को सुनकर के लोग चाकित हुआ और प्रभू का कामों को देख करके लोग चाकित हुआ हैं रोगी लोग आता है रोगी को प्रभू एक शब्द में ठीक हो करके प्रभू का महिमा कर रहे अधिक आदिकार का सब्द क्योंकि वह ओको ने प्रियों सच्च मुझ में सादरा सिस्टी का सरजनगार ओंभाद प् लोग ने लोंगे पाचाना खुछ का बारे में ये सारे बात हो रहा है तो इस demol की लोगे की लिए का बैगा उनिह अकुंत क्या मत्याया को मालस दीता है अट ओड़ोगा उसका आफ trusts उत्मान उसका 46 वजन में बहुत सुन्दर बात है प्रियों आप देखो लब प्रभु कहिए कि इस अफ्टों में क्या सहामरत है प्रियों कौन मालों इनको पंग्ड सकता वो कौन है तुने मेरे सेर पर ने लू का सुरी योगना योगना साथ अध्याय का 46 वजन तुने अध्याय किसी मनुष्य के मनुष्य ने कभी ऐसे बाते नहीं की देखा मने किसी मनुष्य ने आईसा विट्टी कुम कैसे बगड़ूं उस तो कारण चाहिए न बगड़ने किले कुछ आंगामा किया कुछ समजिया किया उस्टा कि नहीं ओ तो जो भी बात बोल रहा है मैं आपको बढ़ा हूं प्रियोग जीवन बर उस्मान प्रभू ये दुनिया में जब चला और बातों में लोगों को कितने प्रगार के आशिश देख करके चला विरोधी लोग किसी प्रगार में खुची भी बात दूणता है तो मिलता है नहीं प्रभू को बसाने के लिए लोगों ने शासरी वरीशी लोगों ने कितना प्रयास किया आपको मान में प्रियोग को कितना मान है वो महान है उसका तुल्य कोई नहीं ये बात जानना तो ये शुमसी जनम में महान है और दूसरी बात है ये शुमसी अपने मुर्टियों में महान है ये शुमसी अपना पुर्तियों का खूबी किया भी आपको बदाओ लुका करसु समझा उसका तेही सप्या है उसका 44 से 49 पड़ेंगे लुका उसका तेही सप्या है तुन्डी तुन्डी त्री उसका चौवाली से उन्पच्छा से लगबग दो पहर से तीसरे पहर तक सारे देश में अंदियर्य चाहा रहा और सूरिय का उजयाला जाता रहा और मंदिर का परदा बीच से फट गया और एशु ने बड़े शब्द से पुकार कर कहा है पिता मैं अपनी आत्मा तेरे हाथों में सोबता हूँ और यह करकर प्रा यह देखने को इकटी हुई थी इस घटना को देखकर चाती पीटे हुई लोड गई और उसके सब जान पैचान और जो स्रिया गलिल में उसके साथ आई थी दूर खड़ी हुई यह सब देख रही थी देखिए यामबर हम क्या देखता है यह दुनिया में ऐसा किसी के मृति क्योंकि समय में मलब सारे देश अंदार से बर गया आप देखो तीन गंडा गोर अंदगार बहुत भेंगरांदी तूफान हुआ है मलब वहां पर धरती एक कम भड़ने लेगा आप देखो यह कैसे बात है यह दुनिया में ऐसा किसी का मृतियू में हुआ है क्या इसलिए वहां पर जो सेना की सुभेदार में भी गवाई देता है यह दर्मी था देखा उनने कितनी ऐसा मृतियू देखा पर तो ऐसा कोई मृतियू कभी देखा नहीं इसलिए उसका गवाई में भी कितना बहुत बड़ा बात है हम देखता है इसलिए मृतियू में महान था ऐसा एक मृतियू अभी वागी इसलिए का मृतियू का चरितरा आपको मालूम है एकी दिन में पांचादा अलत में सातों बार न्याय करने के बाद में भी सातों बार न्यायों ने गवाई दिया इस पर कोई भी प्रगार का दूश नहीं कलंगी नहीं गिलती नहीं पाब नहीं ये सारे बात बोल करके गवर्नर पिला तो उसने भी ये धर्मी क्या लिभू में मेरा हाथ नहीं बोलकर हाथ दोया हो दोते दोते मर गया मृते एक बात जानना और इशो मसी को इस प्रगार का स्रॉय मृतिव क्यों दिया गया प्रियों इस्व मसी आमारे लिए तो उससे पहले आप सोचेगा तो चालो सूली पर मरने से पहले में जैर पीकर मर जाता हूं कि वह इतना बाइंकर बेजना जाने के मुर्तियों है उसमें जाने के लिए कौन चाहिए अपनी हो फ़रंदो हम देखता है हमारा प्रभीश मुषी ने मुर्तियों का स्वाद चका मुर्तियों का स्वाद चक्रेवाले एक मात्र मिक्ति प्रभीश मसी है है ना उसको मालब ओ क्या रेस्ट पिला रहे क्या टाइमर वह भी नहीं पिया क्योंकि वह पिएगा तो उसके नशा में यह स्वाद नहीं चेल पाएगा आप देखो कितना अल्वत बात है प्रियों य वह लोगी उसके तुल्य कोई नहीं वो महान प्रभूता इसलिए बात हुआ ओके तिसरा एक बात में आप बनाओ प्रभू कि खबर में ओम महान था है यह बीजानना चाहिए ना बिल्कुल हमारे यह शुबंसी महानी महान है महानों से महान है ओमान बेक्टिका कबर में क् प्रदान याचों को अर्फरिसेवने पिलतों के पास इकटे अफकर कहां है महाराजा राज हमें स्मरण है कि उस भर्माने वाले ने जब वे जीवित था कहां था मैं तीसरे दिन के बाद जी उटूंगा अता आग्या दे कि तिसरे दिन तक कबर के रखवाली की जाए ऐसा नहों कि उसके चेले आकर उसे चुरा ले जाए और लोगों में से कहने लगे कि वो मरे हो में से जी उटा है तब पिछला धोका पहले से भी बुरा होगा पिलातुस ने उसे कहा तुमारे पास पहरोय तो है जाओ अपनी समझ की अड़ो सा रखवाली करो अतावे पहरोय को इस साथ ले कर गए और पत्तर पर मोहर लगा कर कबर की रखवाली की अभी आप देखो अईसा कभी आई तक हुआ है क्या है अभी यह बात क्या बजाता है है मानब प्रभी शुमसी की कबर कितना अदुल्य है महान बात एगी नहीं आई तक किसी विच्टी का कबर में पहरा दिया है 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 हम देखिए यहाँ बर प्रभी शुमसी की कबर में पहरा दिया गया है नहीं साथ है मानव कबर को रूमी समराण का मोर लगाया गया moor लगाने के बाद में ओ मौर तोड़ने के लिए उस समय में दुनिया में किसी का ताकत नहीं था जो कि और हमिर्स मिर्स अम्राट का मौर है अब बताओ उस कवर को मौर लगाया गया और वाहां पहर दिया जाए रहा है देखिए ऐसा कोई कवर है क्या अपनी हो इसके बाद में क्या उड़ा क्या हुआ अपने को मालूँ लेकिन में मुर्त्यों में उस घबर में वो माहन था ये दुनिया में किसी का ऐसा संभव ऊभा नहीं उस प्रकार एक अदुल्य रीदी में क्योंकि वोलोग क्या काते है वोलोग बोलता है वो जीते जीते बोला था में मरने का बाद तीसरा दी जी उड़ेगा उनको विश्वास था है कि जी उड़ेगा आप देखो इसलिए किसी भी प्रकार वो बाहर नहीं आना चाहिए और वो जी उड़ गया तो भी उसके अंतर किया रख बोला हो गार बाहर आगया तो का अंधर लाज़ जाँ है यह तो असी नहीं चाहिए अई से कहा है शाइद वह सकता हो जी उड़े प्र वह पहाने किया बोलता है कि चैल्या लोगा आकर के उड़ा ले जाएगा तो फिर बात आ और बिग्ड जाएगा उनको मालें जी उड़ेगा पिर उच्छेला लोगों का उसमें बीच में लेकर आए ऐसा बोल करके यह बात और भी कोंगी प्रभु ने जीवन काल में किया हुआ बात उनको माल में और उन्होंने जो भी सिच्छन दिया वह सच्छ है करके उनको माल उनका दिल गवाई देता है आप देख मत्ती 28 सद्याय का दो से चारतर पड़ेगी और देखो एक बड़ा कुकंप हुआ अभी आइसा कभी होता है क्या अभी आप देखिए या मत हिस्रा दिन जेब आया वामरिक बड़ा भूगंबुवा और क्योंकि प्रभू का एक दूत स्वर्ग से उत्रा और पांस आकर उसने पत्थर को लुड़का दिया और उस पर बैट गया उसका रूप बिजली कसा और उसका वश्रा पाले के समण उजल था उसके भय से परुए काप उटे और मुरुतक समण हो गए स्वर्ग दूतनी स्रियों से कहां मड़रों में जाता हूँ जानता हूँ कि तुम एशु को जो कुरूस पर चड़ाय गया था दूंटी हो यह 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 नहीं है पर उपने वचन की अरसा जी उठा है कितना बड़ी बात है अपनी वजन की अनिसार जी उड़ा है देखें यहां मर क्या हूँ अपरियों प्रभी ईशु मुसी जिस कबर में था और यह बात वामर तीसरा दिन बड़ा संभव हो रहा है कि अश्वण को दूंद उतरा आया करके तर को पतर लुड़ा करके यह पतर को ऊपर बैटाए अ़ दिक है प्रभुको प्रभुको पतर उटाने के जरूरत आ क्या कोई जरूरत नहीं तेकिन यह मानमिजादी यह सचाही को समझने के लिए प्रभुने चिन द्वम में पत्तर बापस कोन ना बोलेगा तो वह एक असंब बात है क्योंकि मोर ना मौर रोमी साप्राइट का मौर प्रभु का चैनल होगा आकर के यह बात देख करके उनको विश्वास में और भी मजबूत होने के लिए प्रभु ने मार्क खोला आप देखो नहीं तो वह कबर आइसा कितना महान नीदी मिन किया का आप देखिए बात सवनने से आमको कैसे लगता है कितना अन्फुत बाते परियों प्रफु ये शुमसी जी उड़ने में कितना महाल है उसका जी उड़ने के समय में भी सुर्ग दूद आकर के यह संदेश देना है वह जी इड़ा यहीं सा उसने कहा था वही सा जी इड़ा कितना अन्यूमन बात है प्रीयों फिर्यों है एसा एक संबम वत हम लों जो भी बात सुनता है प्रीयों कोई एक मरा हुआ वित्ती के बारे में ने मुर्दगों से जी उड़ा हुआ हमेरी साथ के लिए जीविद प्रभु के बारे में आगे भी पिदा के दहिने और बैट करके हमारी बिंदी कर रहा है कितना अनुमोर बात है तो जी उड़ने में ओ मान था ऐसा एक संभव कभी हु कि बारे में ने रिख गातर बोले आएक बात है यह जब महात्मा गांधी मरने के बाद में बारे वो दिन चरिस्टर मिलेगा हुआ वंबात है बारे वो दिन सरुजणी नेड़ू है ओक अबरसान में जाकर के रोते रोते का मातमजी आप एक मान विट्टी था और प्रभी ये दुनिया में ऐसे महान रहों का कितना कबर पड़ा है उस आरा कबर बेंद पड़ा है अभी भी आप जाएगा तो एक कबर मिलेगा क्या बात है प्रियों क्या आप ये विश्वास करोगे प्रियों हमारा प्रभू जी उड़ने में कितना महान है और जो मर गया और दुनिया में जिसने जिसको भी महान जो सबस्ता है वो महान लोग भी ईश्व मुसिक की द्वारा जिला जाएगा एक दिन प्रभी ईश्व मुसिकी नियाए असर के सामने ये सारे ये मनेशी के सामने अपने आपको मान करके वो लोग कहलाता है हो सब कटाऊंगा चोटा बड़ा सब कुछ सब लोग ओ प्रियोग एक-ड 영화 एक ही सचाई है यह सच्चा में पर विश्यास करना तब यह सचा धर्मि मींडेगा कैसे इशुमसी जी मुडने में महानि तर पहां पांचमद दुनिया में मालम मिलगी ऐसे नहीं ये शुमसी क्या हुआ हमको मालम ये शुमसी ये सारे काम हमारी लिए करने के लिए ये अपरानियों को पत्री पाना दिया है उसका तीसरा वजन पड़ेंगे वो उसकी महिमा का प्रकाश और उसके तत्व की चाप है अस्व वस्तों को अपनी सामत की वच्चन से संबालता है वह पापियों को दोकर उजे स्तानों पर महामहिन के दाइने जा बैठा देखा महामहिमा की दाइने वर जाकर बैठा बूलेगा तो पिधा परेमेश्र की प्रभीशमसी मर्दों से जी उड़ने के बाद पिदा की दैने जा बैटा ये बहुत बड़ी एक बात है प्रभुका सुर्गा रोहन आको माल में चेलोंगी आंगोंगी सामने प्रभीशमसी सुर्ग पर उड़ा लिया गया प्रभीशमसी कामरे पिदा का दैने जा बैटा है उस महिमा का दैने जा बैटा है कितना बड़ी बात है में आको बजने चाहता हूं कि मनब जी उड़ी करके उस महिमा में महिमा में म्रवेश किया और उस महिमा या उस पिदा का दैने अवर जा बैटा तो कितना महाने सुर्गा रोल करके वो महिमा में जा करके बैटा महाने के नहीं कितना महान बात है प्रियों कितना महान बात है वो आज भी हमारे लिए बिंदी करने के लिए वो पिदा की दहीने और बैटा है बहुत बड़ी बात है प्रियों हमारे लिए कितना बड़ा माना साधुना मिलने वारा बात है प्रोल साहर मिलने वारा बात है चटवा एक बात भी आपको बदाओ इस वाम्बर जिब दोबरा जो आगमन होता है उसमें में इसव मुसी के ऊपर ये बात लिका है करके प्राईश्ट गबार के उसका उनिस अध्याय है उसका उन्ने सद्याएका उसका ग्यार से सोलत सक पढ़ना पढ़िएगा फिर मैंने स्वार्गों को खूला हुआ देखा और देखता हो कि एक श्वेद गोड़ा है और उस पर एक सवार है जो विश्वास योग्यावस सत्य कहलाता है और वह धर्म के साथ न्याय और प्रस भाजमकुट है उस पर एक नाम लिखा है जिसने उसको छोड और कोई नहीं जानता वह लहूद का हुआ वह वश्र पैने हैं और उसका नाम परमेशर का वचण है स्वर की सेना सेथ गोड़ों पर सवार और शेथ और शुद्ध मलमल पहने हुए उसके पीछे पीछे है जाती जाती को मारने के लिए उसके मूँ से एक चोकी तलवार निकलती है वो लोहे का राज़ दंड़ लिये हुए उन पर राज्य करेगा और सर्व शक्तिमान परमेशर के भध्यानक प्रकुप की जजलाट की मदीरा की कुंड में रोंदे का उसके वसरों और जागे पर यह नाम लिखा है राजा और प्रभू का प्रभू प्रभू उनका प्रभू राजा होंगा राजा और प्रवु को इस वेदेध कोड़े में आने वाला ये खोण है ये प्रभी शुमसीव और देखता है वह को सबको याद होगा ये पर मोद़ो लिडाई का इंड में प्रभी शुमसी यहुदी लोगी चुड़कारा के लिए उनके लिए आने वाला आगमन के बाते हैं उस अबे में आ करके परभी शुमसी, इसके बाद आजार सार रहाची करेगा, उससे पहले परभी शुमसी, महीमा का सिरासन में बैट करके जादियों का निहाइए करेगा, यह सब आपने प्रकाशिटबात का सेश्चिन में आपने जाना है करके मैं आशा करता हूँ याद होगा है बहुत बड़ी बात है बहुत बड़ी बात है पर दुनिया को राज करने के लिए राजा होंगे राजा प्रभू होंगे प्रभू हो करके आएगा आपको मालम है वह हमेशा राजा है अभी वह महिमा में आए आपको आपको मालम है कि जिब इशो मसी जुनिया में जो जैनम हुआ था जैनम का अमर हुआ एक प्रकार बोलेगा तो सड़क में हुआ क्योंकि सड़क में जैनम होने के बाद हमें फिर उनको कोशनमी में लिटा है करके बजन पड़ता है अब यह आपका विशह है तो जैनम से राजा था क्योंकि जो पूर वह से जो ग्यानि रोग आया था उन लोग मारा वाबर आकर के राजमर में आकर के एरोदार राजा को पूछने वाले कि सवाल आपर याद होगा मत्ती उसका दूसरा ज्याय का दूसरा बजन में यहुदियों का राजा जिसका जन्म हुआ है कहा है योगदियों के राजा जिसका जनम हुआ है राजा का जनम हुआ है राजा का जनम हुआ है राजा का जनम हुआ है अब बताओ अभी वो लोगों को एक तारा अग्वाई करके आया था लेकिन वो लोगों ने अपना मुद्धी इस्तेमल किया उनको लेगा राजा जनम हुआ त वोड़ों ने तारह का अगवाई चोड़ करके वो राजमल में गया कितना पंगा हो गया ना यह पंगा नहीं अचली यह सब बहुतर शास्त्र पूरा होने के लिए कितना आप सबस्कार कितना माला कि अनिशियर निल्व गया और राजा पीरा थे इंडिया गया ने फिर रन वा को हैं याजब को सबको बुला करके पूचने लगा कि मस्या के जर्म का नहीं ने वाला ने समझाया बिजरह में लिखा एसे इसे मन बिजरह में जर्मीक करके यह बात वो नहीं भजाया घरोध Кरना अरभ नहीं पर जालिएphone करना आतर के मुझे भी तूरा बहांसरा कि स्कारें वैंगा किया उन्होंने समय को घिंत करता है उन्होंने दो साइड करके ने दूसरा मौनें ऊंद corridor राजा स्थित्थत्यूेद यह tirar तंदर लिए रैक्षा रॉधा को खत्म किया वो भी एक पविश्वाणी था यह पूरा होने के लिए सब कुछ हुआ प्रियों एक बात जानना प्रभू में जो भी बिता है वो सब प्रवित्षास्तर के अरिसार हुआ प्रम का वजन पूरा होना आप आपको आपको समय मिलने पर आप मक्ति दूसरा जाय प्रवों का प्रवू है प्रविए बात इसे परमेशर है अठत पिता जिसकी और से सब वस्तुए है और हम उसी के लिए है और एकी प्रवों है अठत एश्यमसी जिसके दरह सब वस्तुए हुए और हम भी उसे के द्वारा है उसकी द्वारा है पर सब को यह ज्ञान नहीं है आज भी कितना समस्या बैस डिवीद सब चलता है क्यों सब को यह समझ नहीं प्रियोग वही एक मात्र प्रभु है वह प्रवू हो औंगा प्रभु है एक साधा प्रभु क्यान से बढ़कर उठाओंगे राजा और प्रभू औंगा प्रभू हम ने अभी मालब प्रगाश्तवा कि उननीस का सवालों में क्या पढ़ा था और विकश्टवा क्यों है राजाओं का राजा और प्रभों का प्रभा प्रभू किस द lotok वह तो लाज तुम्हें महाने और र girlfriend तुम्हें महाने और भी एक बात बोल करके मैं कतम करने के लिए चाहूंगा समय को देख करके पर मनल अनंददा में भी महाने ओ अनंददा आने वाला अनंददा एक विदा हुआ अनंददा है अभी आने वाला अनंददा है विदा हुआ अनंददा में प्रभीश मसी विदा क साथ था वह आमने देखा अभी आने वाला अनंददा में भी वह माने बहुत बड़ी बात है ना अब पढ़िएगा जिब प्रगाशिवा की की सद्याय उसका 22 हो ज़िए उसका मंदीर है उस नगर में सूर्य और चांद के उजयले की अवश्यक्त नहीं अभी हम दुनिया में रेने वाले बात लोग यह सोच सते हैं सूर्ज रहे तो क्या अवस्ता रहेगा गया अभी सब कुछ है यह सारा अवस्ता कितना वायंगर बिगड़ जाएगा अनंददा म में अभी यह सूर्ज चंत्रमा का कोई जरूर्थ नहीं कोई जरूर्थ नहीं अभी आप देखो ना अभी मनव उसका महानता की बात है लुकना है तो अभी आप देखिए अभी हम लोग यहां बर तीन बल्ब जल रहे एक ट्यूबलेट भी जल रहे बढ़तो जब सूर्ज चलने लेगेगा तो फिर यह का कोच रोशनी का जरूर्थ है इसका कोई माउस होए गया इसका माउस ही नहीं प्रियों अभी आपको माले में कई बार यह सट्रीट लेंट बारे मजे भी चलते रहता है पर दू वह जन्राइट की किसी को मालें नहीं या उसका प्रगाश का क और अब आप देखो venal और लाख मनव अडर मांनर आप फंदल सständ लाक किलोमेटर दोर में रहनेके बाल में घूटाम के इतनला तो अहर तो है ति इस अंस अधिन में आपकर अब मोह बहुत मेंदर बात है बहुत बाइंकर्बाद है तो हमां यह बात को जाना है यह बहरा है कि यिज यो है में यवावन कोई मंदर भी नहीं और वहावन कोई सुर्चा चंध्रमा भी नहीं का घॉद्र है हो जोदी का मौत है इसलिए मैं बोला कि व कि म्हा ने क्योंकि परमेश्र की ते से उसमें उजाला हो रहा है और मेमना उसका दीवक है वास्तों मैं यह बहुत बड़ी बात है प्रीव हमारी जीवन में यह शिया निभी में एक हैसा वजन है मालव आ मालव उसका चूबी सतिया है उसका तैई सुझे तब चंद्रमा संकुच हो जाएगा सुर्य लजजजित होगा क्योंकि सेनाओं का यह हुआं सिवन पर्वत पर यरिशले में अपनी प्रजा के पुर्णियों के सामने प्रतप के साथ राज्य करेगा वाँ अपने देखा है लिचित होगा पुलते चंद्रमा और सुरेजवायला लिचित हो जाएगा कितना अनौख है बैं आँको बताने चाहोंगा वह अनन्ददा में भी महान रेगा महान रेगा वह महान हे प्रियों तो कितना गारिक उसका मदलब कि उसका अपनुरु तान प्रवीश्वुष्मसी कि पनुरु तान यह अमारे लिए कितना स्रेष्ट बात है प्रवीशु मुसी के उस पुन्रतान मरने के बाद यह उड़ने के द्वारा पस्तों में कितना बड़ा पद भी मिला ना पीए सुस्ता हूं सच में हम लोग हावा रहे कि अप्रियों आप देखें जनम से हमारे उपर एक चाप था है हमारा उपर चाप क्या था है आपको लगा हूँ था कोडसियों का बत्री उतका दूसरा दिया है उतका का चाफादा पंदर मेถु हमारे नाम पर हमारे विरोध में था मीटाडाला kaisा मीटाडाओぉ उसे क्रोज पर किलों से जकड कर सामने से घर और उसने प्रधानों और अधिकारों को उपर से उतार कर उनका खुलम खुला तमाषा बनाया और प्रूस के द्वारा उनपर जैजेकार की द्वनी सुनाई एक सुनाया अभी मेरी लोगों तुमारे उपर अभी ओने की नहीं आदा है रहा धाहीब कितना अभी अमें इसलिये बोलता है यो फोह पर दिंदा की आगया नहीं हो आपका सजा नहीं प्रियों कि विश्वास करके अलोगों को वापस कों और शींटेला सक्ता प्रियों पार्त कराएं निर्दोश सुर्ग ने, सुर्ग या कोट ये खोशना किया ये निर्दोश है क्यों निर्दोश है? क्योंकि हमने अमारे लिए सुर्ग चोड़कर दुनिया में आकर हमारा पाव का मजदूरी अमारे लिए अपने उपर उड़ाकर सूली पर चड़कर मर कर, जी हुडा, उस आर्भू पर विश्वास किया। ओ, ये सचाई पर, आप विश्वास करता हैं na, नहीं तो देर ना करो पी, देर ना करो, अगर आप ये सचाई पर विश्वास करेंगे, आपको दर्मी किना जाएगा, परिएकर का दिश्टी में आप दर्मी बन कर रे प एसाएक निर्दोष वस्था में सुर्ग है आपको अंगियार करने व्लावाला पद भी है ना किया मिला है है हमें धार्मिगदा मिला हमें धार्मिगदा मिला इत्तुना बड़ी बात है ओ वजन अभी आपका हिंदी में पढ़ने से भी कोई वाइदा नहीं है मालों रोभियों 4 का चोभी वजन है बहुत अनोक है सब्दें प्रियों मैं आपको बदा हूं कि यह सब्दा आप लोग फिर भी पड़ लीजिएगा वरण हमारे लिए भी जिनके लिए विश्वास धार्मिगदा गिना जाएगा विश्वास धार्मिगदा गिना जाएगा विश्वास धार्मिगदा गिना जाएगा मलब प्रभु का विश्वास अमें धार्मिगदा गिना जाएगा मैं अपने मल्याड में भी आपको आप समझने के लिए बदा दाना चाहूंगा नम्मुडे नीदी गरनतर आई वयर पिच्च मिरिकनू नम्मुडे नीदी गरनतर आई वयर पिच्च मिरिकनू अमारी धारमीदा के लिए जिलाया गया Englishman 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 भी तुड़ा पड़ी and was raised because of our justification अ, देखा अमारा धारमीदा के लिए जिलाया गया अभी आपने Malayalam में भी सुना Hindi में भी सुना Englishman भी सुना वह हमारे अपरादों के लिए पकड़ाया गया और हमारी धारमीदा के लिए चिलाया भी गया 25 में 25 में हिंदी में 25 में दुनिया में एक पाभी को अगर दर्मी होना है तो इस प्रगार हमारे लिए मर करके जी उड़ा हुआ एक वित्ती चाहिए वो एक मातर वित्ती वो महाने के नहीं रे वो महानों से महाने बादी महाने वो कितना महाने करके देखो वो कितनों महाले करके देखो प्रीयों आप देखना चाहिए ना प्रीयों हमारे येश्व मसी कितना महाले उस महान प्रभू जी नहीं उड़ा तो आज हमें प्रभू के सामने कोई हयाब नहीं हम दैरी के साथ प्रभू के निकत नहीं जा सकता हम ओनियासन के साए मैं कड़ा नहीं हो पाता कड़ों हमें कड़ाओने के लाइक बिनाया हमारा परवीशुमसिख कितना महाले बियो कितना महाले औमर्दों से जी उड़ा बियों मौनिलियॹ। उसकी जी उड़ने कि नवारा हमें दारमीदा प्राफ्त हुआ हमारा दारमीदा के लिए ओ जी उना है कितना देनी बात है ला कितना खुशी की बात है वह आपको बहुत आशिद है मैं चाहता हूं एक एक बातों को जानना परियो प्रभी शुमसी की मुट्यों से प्रभी शुमसी की जी उनने से प्रभी श सौशता हूं यह कितनों वी बर्दन करेगा तुब्होंच कम हैं थो आपको चोड़ी चोड़ी बाते उसको निगाल करके दिया एगर असामया ओने से अब कितनी लंबार यंदी में इसको बोल सका है दिखुंआ प्रिए नीहीं की नहीं ओर अर्प्रगार माहने ऑर प्रघार माहने मैं उठकर 275 में और यी ओडने में म महाने और महिमा में महाने और आज़ तुम्हें महाने अनंददा में भी महाने उसका महानदा का अभी वर्वन क्या करूँ उसका एक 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 बात अभी भी मलब बोलने के लिए तुम होते हैं मैं अभी यहामर समाग करना चाहूंगा ब्रियों, जरुट लो आप यह वज़नों गो दियान करें, आप इस पादर्शमय जीवन एक सच्छा मसी को पढ़ने लाइक जीवन मिजानी के लिए ये वजनों की दोला अपसों को सायद करें और काने करें आप सबने साथ हो आमें